नमस्कार साथ यो आज हम बात करेंगे भाई रसिया के बारे में देख सकते हैं रसिया जाओगे तो लाखों कमाओगे बैंकर वाले जोब तीन लाख से ज्यादा तंखा मिलेगी और शिटिजन शीप भी आपको मिल सकती है और कंपणियों में भिया आपको पता एक बूस्ट ह बहुत ज्यादा जोब आ रहे हैं तो इस पे हम बात करने वाले रसिया से रेलेटेड आप मुझे भी लोग बोलते हैं मेरे पास यूटूब भी सेजेस्ट कर रहा है या रसिया सबसे ज्यादा लोग इंकौरी ले रहे हैं तो एक वीडियो हमने पहले बनाया था इस पे हम रसिया में तुरंट आपको जोब भी मिलेगा वीजा भी मिलेगा 15 से 20 दिन के अंदर ये प्रोसेस आपका हो जाएगा ठीक है जी तो सबसे बड़ी बात है कि अनफट लोग जा सकते हैं बिना कोई काम आपको नहीं आता है फिर भी आप यहां पर जा सकते हैं मेडिकल अनफ आपके मिल जाएगी काम आपको किसी भी जगह पे हेलपर का मिल सकता है पेकिंगा जोब मिल सकता है होटल में जोब मिल सकता है कमपनी में जोब मिल सकता है कीचन हेलपर में कीचन में जोब मिल सकता है ड्राइवरी का आप कर सकते हैं ओपरेटर में कर सकते हैं कंट्रक्शन म में भी कर सकते हैं, सबी परकार के जोब आपको मिल जाएंगे, 500 से ज्यादा इंडियन लोग यहां पहुंच चुके हैं वीजा प्रोसेस की बात करें तो 15 से 20 दिन लगेगा, वीजा चार्ज की बात करें तो 1.5 से 3 लाख रुपे तक लोगों के लिए जा रहे हैं अजेंट कहां से मिलेंगे, यह सबसे बड़ी बात है तो अजेंट मिलेंगे आपको यूटूब से जी हां, सोसल मेडिया से आप कोंटेक्ट कर सकते हैं, यह बाते आजकल देखने को, सुनने को अच्छी तरीके से मिल रही होगी आप लोगों को, और हमने एक वीडियो पहले भी बनाया था इसके उपर अब इसकी उलट सचाई पे थोड़ा फोकस कर लेते हैं, अगर आपको याद हो तो मैंने एक बात पहले भी बोली थी कि यह माजरा चल रहा है जी हाँ, सेना में भरती के नाम पे देख सकते हैं, भारतियों को दोके से लड़ने बेजा, रोसी कंपनियों में नोकरी का उफर लेकिन वेगनर आर्मी जोइन करा दी 2224, विदेश मंतराले बोला यूक्रेन यूर जंग से दूर रहे भारतीय कारूस में भंसे लोगों को छुडाने की कोशी जारी अजेंड ने दोके से कराई, आर्मी जोइन 11 गंटे पहले और ये भारत के जवान है जो रस्या की वर्दी पहने वे खड़े दिखाई दे रहे मैंने एक वीडियो बताया था, मैंने ये भी बोला था अब तक मीडिया की नजरों मेर भारत सरकार के पास ये बात नहीं पहुंची है तो इस वीडियो को हमने डाला था चार-पांच दिन पहले और अभी दो दिन से ये सुरकियां बटोर रहा है सरकार्त के बात पहुंच चुकी है क्योंकि लोगों ने वीडियो वाइरल किये न्यूस बे ये बात आ गए विदेश मंतराले जे संकर साब के पास भी ये बात पहुंच गई और संसद में भी ये बात मुद्दा उठाया गया है आप देखिए हुआ क्या है बाइसाब एक यूटूबर पे एक बाबा बलोग के नाम से यूटूब चैनल है वो फरोड सदा से ही फरोड कर रहा है मैं उसको काफी सालों से देख रहा हूँ पहले वो दुबई कतर में करता था दुबई के नाम से उसके बाद मैं जर्वेजान में करने लगा अब ये बंदा रशिया पहुँच गया इन लोगों को ये दुबई से डेल की दुबई से अच्छे कासे पैसे कमा रहते हैं वहां से ये वहां ले गया रशियन लेक में जमें अगरिमेंट करवा लिया एक साल का काम करोगे इतने ट्रेनिंग मिलेगी इतनका मिलेगी छे मेने बाद सिटिजन्शिप मिलेगी और इन लोगों को दोके से आर्मी जोइन करवा दी गई और आर्मी में भी भाई साब फरंट पेज बे भेज दिया गया ये उगी नी प्रोगो जी ये दिख रहा आपको रूस ने इसको टपका दिया पुल्ग पुतीन ने इसने भी भाई साब रूस सरकार से बगावत करके आपको पता ना वहां पे 2023 जून में तकता पलट करने की कोशिस की और आपको पता वहां पुतीन किसको छोड़ता है प्लेन के सहीती उडा दिया इसको 10 लोग साथ में मारे गए थे बाबा बलोग यूटूबर के नाम से काफी लोगों ने उसने बहुत सारे लोगों को वहां पे भसाया और आर्मी में बर्ती करवा दिया गया अब ये इनके वीडियो वाइरिल हुए तो ये लोग वहां पे फंस से फंस जा चुके हैं तो सरकार ने भी बोला है और OVC ने भारत सरकार के एजेंट के खिलाब कारवाई करें OVC, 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 OVC के लिडर है, OVC, OVC, OVC वहां पे इसको भी ये मुद्दा संसेथ में उठाया भी है कि इनके खिलाब में कारवाई की जाए और घर्म अंतराले से बोला है कि इनको अस्तक्षेप करके भारती लोगों को वापस बुलाया जाए अलांकि बहुत सारे लोग फंस चुके हैं और बहुत सारे लोग मुझे जहां तक मैं मानता हूँ मारे जा चुके हैं फरंट लाइन पे यूक्रेन की बोर्टर पे 20 किलोमेटर पहले हैं वो रोल लड़ाई कर रहे हैं इनको ट्रेनिंग दी गई वर्दी पहनाई गई और वहाँ पे इनको फंसा दिया गया अब यूक्रेन यूद यूद में पहुंच गए और वहाँ से आना आपको लगता है मुम्किन है आलांकि बारत सरकार अपने इस तरफ पे कोशिश करेगी आपे में लोग कमा रहे थे फिर भी लोगों को फंसा लिया गया और अब इनकी जिंदगी जंड बना दी गई है ना इसा नहीं है कि बहुत सारे लोगों ने जोइन कर रखी है यह तो इनके पास फोन नहीं है यह तो फोन से वाइरल हो गया है उनके वीडियो इनकी न्यूस पहुंच गी तब यह पता है बाकी मेरे इसाब से 500-700 क्या ज्यादा ही लोग ऐसे हैं नेपाल के भी हैं इंडिया के भी है ना जो लोग वाँ पे फंसे हुए है नामुम्किन के बराबर है इंडिया वापस लोट के आना जो इधर है वो तो हो सकता आ जाएंगे लेकिन जो पर चले गए और वहां से आना नामुम्किन है और पुतिन की सरकार तो भाई इंटरनेशल अस्तर पे लोगों की बरती कर रही है हेलपर के तोर पे क्यूंकि यूक्रेयन सरकार का यह कहना है कि पुतिन के लगबग 4 लाग के करीब शेनिक मारे गई इसलिए वहां पे शेना क पता लग जाएगा फिलाल यूक्रेयन में कोई भी आपको कंपनी के नाम से भी बेज़े तो जाना नहीं है क्यूंकि आपको यह जो उपर मैंने पहले बताए ना उन नामों से बेज़के यहां पे आपको बेज़ा जा सकता है फैंस जाओगे तो आपको फिलाल के टाइम य मुझे लगता है कि आपको यह बात समझे में आ गई होगी तो कमेंट करिएगा मिलते हैं नक्स वूडियो मसे जान करें के साथ जेहीं जे बात